तो साथियों, सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ही आता है कि हम यहाँ पर छोटे छोटे अमरूद क्यों तोड़ रहे हैं? क्या बड़ा नहीं होने देंगे क्या इनको? इसका रीजन क्या है? तो मेरा नाम गमेर सिंह राणावत है और आप देख रहे हैं खेती किसानी यूट्यूब चैनल। आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो साथियों, काफी टाइम हो गया है फार्म हाउस का वीडियो नहीं आया है और आपके काफी सारे कमेंट आ गए हैं, काफी सारे कॉल आ गए हैं कि आपके फार्म हाउस का क्या हुआ, क्या फार्म हाउस को वापस से उखाड़ दिया गया है, क्या फार्म हाउस पर अच्छे अच्छे अमरूद लग रहे हैं, क्या फार्म हाउस पे अच्छे अच्छे पपीता लग रही है, या फिर आपने कोई और बुआई कर दी है। इन सारे सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं अपन कि पपीता, अमरूद और एप्पल बेर, इसमें क्या-क्या हो रहा है अभी। पपीता की अगर बात करूं मैं तो सर्दी के मौसम में पाला गिरने से सारी पपीता नष्ट हो गई है। यहां पर अगर मैं झूठ बोलूंगा तो आप मुझे कुछ नहीं देंगे, सच बोलूंगा तो भी आप मुझे कुछ नहीं देने वाले हैं। तो सारी की सारी पपीता नष्ट हो गई है। लगभग ढाई बीघा में से अप्रोक्सली 20 से पच्चीस हजार की पपीता निकाली है हमने, क्योंकि सारा का सारा पाला से नष्ट हो गया है। ना तो कोई इसका इंश्योरेंस मिला है मुझे, ना कोई इसकी कोई भी सरकारी हेल्प मिली है। अब अपन बात करते हैं यहाँ पर अमरूद की। तो अमरूद अभी हम छोटे-छोटे अमरूद ही तोड़ रहे हैं। रीजन क्या है, अभी चक्रवात चल रहा है, हवा चल रही है, आंधी तूफान भयंकर चल रहे हैं। इन अमरूद में इतनी शक्ति नहीं है अभी, और इतने मतलब बड़े-बड़े मोटे-मोटे पौधे नहीं हुए हैं जो इनके ऊपर ज्यादा से ज्यादा फल टिक पाए, इसलिए ये इनकी शाखाएं नहीं टूटे। इसलिए हम यहाँ पर एक पौधे से लगभग 10 से 20 परसेंट अमरूद यहाँ से तोड़कर नीचे गिरा देते हैं। रीजन यही रहा है कि इनकी डाली है, जो शाखाएं हैं वो अभी कमजोर हैं, अभी इतनी मजबूत नहीं है, इसलिए इन अमरूद को तोड़ा जा रहा है। और अमरूद काफी अच्छे लग रहे हैं, अमरूद आप देख पा रहे हैं डाली डाली पर अमरूद लग रहे हैं। और ये अमरूद आज यूं देख लो कि 20 अप्रैल को हमने बोए थे, 15 से 20 अप्रैल के बीच में, और लगभग ये एक साल से ऊपर के होने जा रहे हैं। और एक साल के ऊपर में ये कंडीशन है इन अमरूद की कि काफ़ी ज़्यादा फल ठहर रहे हैं और इन फलों को तोड़ तोड़ के नीचे गिराना पड़ रहा है। और फर्स्ट ईयर, जो फर्स्ट ईयर सात आठ महीने में फल लगे थे, उनमें से एक भी फल नहीं रखा हमने, सारे के सारे फल तोड़कर हमने नीचे गिराए थे। अगर हम वहां पर फल नहीं गिराते तो क्या होता, ये जो शाखाएं हैं, ये जो पौधा है वो ग्रोथ ही नहीं कर पाता और आज यहाँ पर इतने सारे फल नहीं टिकते। तो यही रीजन रहा है कि फलों को तोड़ना जरूरी होता है।
और आज देख लीजिए एक साल में इतने बड़े पौधे हो गए हैं। और अगर आप चाहते हैं कि अभी के टाइम में आप इन फल को नहीं लेना चाहते हैं, जैसे नवंबर दिसंबर में इन फल को लेना चाहते हैं, तो आपको गर्मी के सीजन में इनको पानी देना बंद करना पड़ता है। लेकिन एक और सजेस्ट करूंगा मैं कि आप अगर गर्मी के दिनों में पानी देना बंद कर रहे हैं तो एक बार पौधों की सिचुएशन देख लेना है, कहीं लू के झटके से कहीं सूख तो नहीं रहे। अभी हमने भी यही सोचा था कि अभी के जो अमरूद हैं उसमें क्या थोड़ा सा कीड़ा लगने की आशंका ज़्यादा रहती है। वैसे अगर तो अगर आप ट्रीटमेंट का ध्यान देते हैं तो एक भी कीड़ा नहीं लगता है, लेकिन जो नवंबर दिसंबर में जो अमरूद लेते हैं उसमें कीड़ा कम लगता है, लगता तो है लेकिन कम लगता है। कोई सा भी हो, चाहे अमरूद हो, चाहे एप्पल बोर हो, चाहे अनार हो, उसमें कीड़े की आशंका तो रहती रहती है, इसलिए ट्रीटमेंट हमेशा करना जरूरी होता है। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके हर किसानों तक पहुंचाइए, लाइक कीजिए और आपके कोई भी सवाल हो तो हमें comment करके पूछे, हम आपको जवाब देंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करें, साथ में ही घंटी का निशान दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय जवान, जय किसान, वंदे मातरम।